नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तेईस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अभी स्टूडेंट है और ये आगे के विषय में जानना चाहते हैं, जॉब के रिगार्डिंग, व्यापार के रिगार्डिंग, और फिर आगे कितना पैसा ये कमा पाएंगे, इस सारे विषयों पर इनको जानकारी चाहिए। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे क्वेश्चंस पर कवर किया जाएगा। और ज़िंदगी में क्या कुछ बड़ा कर पाऊंगा, इनका सपना करोड़पति बनने का है, तो बहुत ही अच्छा आपका सपना है। इसको पूरा करने के लिए आपको मेहनत भी करना होता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो सारी चीज़ों पर विचार करूंगा, पहले पॉजिटिविटी, फिर नेगेटिविटी, फिर इनके हथेली का जो भी और भी चीज़ है, जैसे क्वेश्चंस को लेके या फिर इनके पॉजिटिव नेगेटिव पे जो सजेशंस को लेके उस पर डिस्कशन करूंगा, और सबसे लास्ट में पूरे विश्लेषण पे जाऊंगा। तो सबसे पहले इनकी पॉजिटिव अवस्था को देखते हैं। तो देखो, हथेली पर कुछ तो बात है, कुछ तो बढ़िया बात है। ऐसे लोग कमाते तो हैं, ज़रूर से कमाते हैं। अब क्या बात है, अब जिस भाग्य रेखा की मैं बात कर रहा हूं तो भाग्य रेखा है बहुत जानदार इनकी, तकरीबन छत्तीसवें वर्ष तक बहुत अच्छी है, उसके बाद कुछ टेंशन है, उसके बाद भी अच्छी है, वो दिखाऊंगा भाग्य रेखा पे आऊंगा तो। और ज़िंदगी के लास्ट तक भी भाग्य रेखा अच्छी है, लेकिन पार्टिकुलरली कुछ कट्स हैं बीच बीच में जिस पर पूरा विचार किया जाएगा। तो अभी पॉजिटिव सेंस में मैं बातों को बता रहा हूँ। और एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग यहाँ से ये देखो, ये वाली तो योग नहीं है, ये एक नेगेटिव एक्सपेंस के लाइन है, तो ये मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग तो नहीं होंगे यहाँ पर से। यहाँ पर से एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग जरूर बन रहे हैं, ये वाली, ये पॉजिटिव अवस्था है इनके हथेली पर। और यहाँ पर से एक सूर्य रेखा बहुत अच्छी है इनकी, एक और लाइन से एक यहाँ पर से भी है। तो ये कुछ ब्रांचेस हैं जो सूर्य रेखा के हैं, जिस पर एक ट्रायंगल और एक स्क्वायर के शेप में चीज़ें समझ में आ रही हैं। ये देखो, फिर से समझो, ये वाली एक हो गई, यहाँ पर से एक ट्रायंगल बन गया और यहाँ पर से एक स्क्वायर बन गया। तो दोनों ही अमाउंट में प्रॉपर्टी की तरफ ही ये इशारा सी कराती है। और स्ट्रांग आपकी भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक है। और सबसे खूबसूरत अमाउंट में आपकी लाइन ऑफ एजुकेशन, तो काफ़ी समझदार व्यक्ति हो आप। ऐसे व्यक्ति काफ़ी समझदार होते हैं, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। समझदारी हद से ज़्यादा दिख रही है आपकी हमें, हद से ज़्यादा। उसके बाद एक बुद्ध रेखा आपकी बन रही है, ये देखो, ये हो गई बुद्ध रेखा। फिलहाल इसमें अभी बहुत ताकत नहीं है, ताकत आएगी तो फिर इसका मजा आएगा। तो ये कुछ नॉमिनल पॉजिटिविटी आपके हाथ पर थे। बाकी यहाँ पर से भी देखो स्ट्रांग आपकी जीवन रेखा प्रोग्रेस लाइन तो है, इसको पूरा डिटेल्स में समझाया जाएगा। तो ये सब कुछ पॉजिटिव अवस्थाएं, इसका मतलब आप तरक्की करोगे। लेकिन यहाँ पर से एक बात समझ की है कि इनके प्लैनेट्स अच्छे हैं लेकिन थोड़े हार्ड हैं। जब भी आपके प्लैनेट्स अच्छे हैं और थोड़े हार्ड होते हैं ना, तो ये बात तो कंफर्म है कि आपको मेहनत करना पड़ेगा, स्ट्रगल रहेगा आपके ज़िंदगी के प्रारंभिक समय में। और ये पच्चीस में छब्बीस में सबका स्ट्रगल तो दिखाता ही, इस, इनका थोड़ा ज़्यादा होगा, मैं उस एज को भी दिखाऊंगा, इनकी तरक्की कब से स्टार्ट होगी वो भी मैं दिखाऊंगा।
तो स्ट्रगल रहता है लाइफ पर। अब स्ट्रगल का मतलब ये नहीं होता कामयाबी नहीं मिलेगी, स्ट्रगल का मतलब ये होता है मेरे समझ से कि आपको किसी भी चीज़ को करने के लिए ज़्यादा प्रयास करना पड़ेगा, ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि हार्ड हथेली है। और हार्ड हथेली वाले इंसान को एक चीज़ तो दिमाग में रखना ही चाहिए कि शॉर्टकट से कुछ भी लाइफ पर नहीं मिलेगा। आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। ये सभी हथेली वालों के साथ अप्लाई होता है, सारे ही हथेली वालों के साथ, चाहे वो सॉफ्ट हो, चाहे वो हार्ड हो, चाहे जैसे भी हो, यही दो अवस्था बनती है। तो सारे ही हथेली वालों के साथ ये कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है कि मेहनत तो करना पड़ता है, लेकिन वही है, कोई दस घंटा करते तो दस करोड़ भी कमा सकते हैं, कोई दस लाख, कोई दस रुपये, कोई दस हज़ार, कोई दो सौ, मतलब ये चीज़ें चलती रहती हैं। तो मेहनत को वहाँ से डिवाइड किया जाए, ये भाग्य को कहीं ना कहीं वहाँ से कैटेगराइज किया जाता है। ऐसे इस कैटेगरी वाली भाग्य रेखा इतने दूर जाएंगे, इस कैटेगरी वाली भाग्य रेखा इतने कम पैसे कमाएंगे, इस कैटेगरी वाले इतने ज़्यादा कमाएंगे। तो वो चीज़ें आती हैं, भाग्य से आती हैं, कर्म तो सभी को करना पड़ता है। तो आपको मेहनत, मेहनत कश आपकी हथेली है तो मेहनत तो करना पड़ेगा आपको, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये इनके पॉजिटिव अवस्था थी। हालांकि किसी के पास और कोई ऑप्शन नहीं रहता, मैं बता रहा हूँ, बस एक बात डिस्कस कर रहा हूँ, जो कि इनकी एज बहुत कम है, यूथ है ये, और इनको ज़रूरी है कि ये सच्चाई जाने, ये सच्चाई जाने और उसी अनुसार काम करे। हवा में उड़ने से आपकी अचीवमेंट आपको नहीं मिलती, ज़मीन पर रह के काम करने से आपको अचीवमेंट मिलता है और वो अचीवमेंट आपके ज़िंदगी भर साथ रहता है। तो अभी इनके नेगेटिव चीज़ को मैं बताऊंगा। देखो थोड़ा ना सुन लिया करो लोगों की, जब आपकी इंडिपेंडेंसी जल्दी आ जाती है ना आपके लाइफ पर तो सुनते नहीं आप, पहला चीज़ तो ये था। सेकेंड वन, जब इस एज में आपकी बुद्ध रेखा बन जाती है ना, तो ये अगर क्लियर कट बने तो ये बहुत अच्छी बात है, अगर धूमिल बने ना और थोड़ी सी आपकी बुद्ध फिंगर, अगर इनकी छोटी है नहीं, ये अगर धूमिल बने, और दूसरा अगर मैं एक इंडिकेशन आपको डालूँ तो माइंड रेखा, इनकी माइंड रेखा मैं दिखाऊं आपको, तो माइंड रेखा में अभी इनकी चल रही है तेईस वर्ष की एज, हल्की हल्की सी यहाँ पर दबाव है। तो ये पहला चीज़ हो गया। दूसरी ये बृहस्पति के पोर्शन हो गई गड़बड़ थोड़ी सी, और तीसरी आपकी बुद्ध रेखा बन गई धूमिल। तो यहाँ पर से क्या होता है ना, एक नॉर्मल समस्या जो देखी जाती है, लोग क्या है ना, ये लोग तुरंत तुरंत चाहते हैं अपने लाइफ पर सब कुछ, और जो बेस की बातें हैं उस पर आप ध्यान नहीं देते हैं। तो बेस की बातें मैं अभी समझाऊंगा आपको। तो यहाँ पर से एक अपने नेचर पर नियंत्रण करो आप, कि आप कोशिश करो कि अभी ज़मीन पर रह के काम करने का, और बड़ा काम करोगे आप, ये मैं भी बोल रहा हूँ, लेकिन फिलहाल अभी एक बेस बनाओ, बहुत ज़रूरी है आपके लिए। अब बेस का चर्चा करूंगा आगे चल के। देखो मैं जिसका भी हाथ देखता हूँ ना तो मैं अपने टाइप से देखता हूँ। इस, इस, इसका मतलब ये होता है कि मैं यही चाह के हमेशा किसी का हाथ देखता हूँ कि आपको मैं जहाँ तक अच्छा सजेशन दे पाऊँ, जहाँ तक मैं फुलफिल कर पाऊँ, जहाँ तक आप चीज़ों को समझ जाएँ, जहाँ तक आपकी ज़िंदगी अच्छी हो जाए, मैं वो कोशिश करता हूँ। तो कभी भी मेरे बातों को अदरवाइज़ मत लीजिए, कोशिश यही करिए कि जो मैं बोल रहा हूँ उसको समझिए, क्योंकि मैं आपका हितैषी हूँ, आपका गलत नहीं सोचूंगा कभी भी।
तो ये तो इनकी हथेली पर कुछ अवस्था थी। अभी इनके क्वेश्चंस पर चलते हैं, बहुत चीज़ क्लियर करेंगे। तो करोड़ोपति इनको बनना है। देखो, जैसे पैसे का इंपॉर्टेंस कम हो रहा है लाइफ पर, वैसे आप पूरी ज़िंदगी में करोड़ कमाना कोई बड़ी बात नहीं है, कमा लोगे। लेकिन अब बात करते हैं कि कितने अमाउंट में पैसे आएँगे। देखो, करोड़ मैंने बोल दिया कमा लोगे, पूरे ज़िंदगी की मैंने बात कर ली, मेहनत का शतेली, तो मतलब आपकी इनकम मध्यम स्तरीय रहेगी आपकी लाइफ पर। अब कैसे मध्यम स्तरीय रहेगी समझो, थोड़ा क्लियर ही समझो। आपकी स्ट्रांग फेट लाइन है, जरूर है, लेकिन इसके साथ ना आपकी पाम के जो पोर्शन है ना, बृहस्पति जैसे हो गए और भी कुछ पोर्शन जैसे सूर्य हल्का दबाव में लग रहा है, तो इन सबने साथ नहीं दिया है। तो इसका मतलब ये होता है कि व्यक्ति कमाएँगे, अगर मैंने करोड़ों कहा है तो वो कम अमाउंट नहीं होता, लेकिन स्ट्रगल रहेगा लाइफ पर और धीरे धीरे पैसे कमाओगे, एकदम से नहीं कमाओगे, एकदम से नहीं कमाओगे, धीरे धीरे कमाओगे, लेकिन कमाओगे ज़रूर आप, ये कंफर्म है। तो भाग्य रेखा अच्छी है तो दिक्कत तो है नहीं लाइफ पर आपके, भाग्य रेखा शानदार है। और प्रॉब्लम अभी आपको छत्तीस तक तो होगी नहीं, पच्चीस के बाद आपकी ज़िंदगी शुरू हो जाएगी, प्रॉब्लम नहीं होगी, वो मैं दिखा देता हूँ आपको। तो ये इनके एक जो समस्या के योग थे, अभी इनके तेईस है, ये तकरीबन इनके बीसवें साल के अराउंड की समस्या थी, ट्वेंटी ईयर्स के अराउंड की इनकी समस्या थी। इंडिपेंडेंसी तो बहुत पहले आ गई आपकी, और उसके बाद से स्मूथ है, कोई राह कोई प्रोग्रेस लाइन तो नहीं है, हल्की सी यहाँ पर मुझे लग रही है। ये अगर मैं देखूँ ट्वेंटी थ्री में कुछ प्रोग्रेस है, और फिर आपकी स्मॉल स्मॉल अमाउंट में आपकी चल रही है आपकी जीवन रेखा, और एक स्ट्रांग कट है, ये बहुत बड़ा कट है, बहुत बड़ा। तो ये कट आपके तकरीबन ये मान के चल लो, हम्म, हाँ ये 22 साल के बाद की ये एज है, ये तकरीबन आपके 27वें साल में 27 इयर्स में ये कट है। अब इसको मैंने इसलिए इतना सोचा ना क्योंकि यहाँ पर से एक प्रोग्रेस लाइन भी है, तो मैं वही देख रहा था कि ये प्रोग्रेस लाइन इसके समतुल्य है या फिर इससे थोड़ी आगे है। ये देखो थोड़ी आगे है, इसका मतलब क्या होगा? देखो एक सत्ताईसवें साल में आपको दिक्कत आनी है, बहुत बड़ी दिक्कत आनी है, डरिएगा मत, डरिएगा मत, क्योंकि आपकी भाग्य रेखा सक्रिय है, इसे डरना मत। तो दिक्कत आएगी, पता नहीं चलेगा, लेकिन दिक्कत तो आएगी, पता तो चलेगा, क्योंकि भाग्य अब आपकी राहु रेखा बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड है, तो इसलिए इस केस में दिक्कत तो आपकी आएगी, तो मैं इसका रेमेडीज दूंगा आपको, डोंट वरी। और बाकी आपकी उसके समतुल्य जस्ट दिक्कत आई उसके समतुल्य आपको फायदा हो जाएगा, बहुत बेहतरीन फायदा हो जाएगा, कुछ तरक्की मिल जाएगी। अब पूछोगे दिक्कत क्या आ सकती है गुरुजी? देखो दिक्कत का कोई यहाँ पर गणना नहीं किया जा सकता। राहु रेखा या आपको मेंटली परेशान कर सकती है, शारीरिक परेशान कर सकती है, आपको पैसे लॉस करवा सकती है, जिससे आप दोनों ही होते हो। तो इस तीनों ही अवस्था में rahuline आपको परेशान करती है, और परेशान करने का कोई कोई माई बाप नहीं है कि वो किस अमाउंट में आपको परेशान नहीं, किस अमाउंट तो मुझे पता है, लेकिन किस रीज़न में आपको परेशान करेगी वो नहीं पता चल पा रहा है। मतलब ये आपको स्वास्थ्य के लिए करेगी या मानसिक दबाव देगी या चोट घाट लगवा देगी, ये नहीं पता चलता ना इस केस में, बस परेशानी पता चलती है।
तो परेशानी के लिए आप क्या कर सकते हैं इससे बचने के लिए? पहले तो उस पार्टिकुलरली एज में सत्ताईस से लेकर उनतीसवें के बीच में थोड़ा संभलिए, थोड़ा केयर करिए, थोड़ा नहीं इवन ज़्यादा ही करिए, ज़्यादा केयर करिए, संभलिए, फालतू के पैसे इन्वेस्ट ना करो, स्वास्थ्य पर ध्यान दो, स्वास्थ्य ठीक रखो, और कुछ भी हल्की भी प्रॉब्लम्स आती है तो डॉक्टर से चेकअप कराओ, ये सब चीज़ तो पर्टिकुलरली उस एज में करो। अब इसका उपाय क्या करो, वो सबसे अहम बात है, क्योंकि अभी इसे उपाय करोगे ठीक रहेगा, एज भी आपकी वही है, तो बस महादेव को जल दीजिए आप, और कोई भी फालतू लफड़े में मत पड़िए, फालतू लफड़े किसी भी सर्किल में मत पड़िए, किसी भी सर्किल में मत पड़िए, किसी भी दोस्त मित्र के साथ संबंध मत रखिए। अगर आपने ये बात नहीं माना, प्रॉब्लम्स आएगी बहुत बड़ी, याद रख लो। किसी भी दोस्त मित्र के चक्कर में मत पड़ो, नहीं तो ये राहु रेखा आपको बर्बाद कर सकती है। आप अपने ज़िंदगी को नियमित रूप से जियो और महादेव की शरण में जाओ, रोज शिवलिंग पर उठ के जल चढ़ाओ, बहुत इफेक्ट इसका कम होगा। और जितने अतत्व हैं, जितने तत्व आपके धरती पर मौजूद हैं, चाहे वो नशा को लेके हो या फिर सर्किल खराब को लेके हो, उससे दूर रहो। नशा मत करो, गलत गलत एडिक्शन में मत पड़ो, सर्किल से दूर रहो, दिक्कत नहीं आएगा। नहीं करोगे बहुत दिक्कत आएगा। सत्ताईस अट्ठाईसवें वर्ष में एक तरक्की है, फिर थर्टी ईयर्स में एक तरक्की है, फिर देखो थर्टी टू में एक तरक्की है, फिर थर्टी फोर में एक बहुत बड़ी दिक्कत है, बहुत बड़ी दिक्कत है। फिर तकरीबन आपकी फोर्टी ईयर्स में भी एक दिक्कत है, फोर्टी वन ईयर्स में ये भी दिक्कत है। थर्टी फोर के बाद कुछ प्रगति है आपके ज़िंदगी पर, दो तीन साल लगातार प्रगति करोगे, फोर्टी वन ईयर्स में दिक्कत है। तो ये तीन जो राहु रेखा है ना, तकरीबन आपके ज़िंदगी के जो अभी आने वाले एजेस हैं, अट्ठाईस तकरीबन आपके मान लो, हाँ ये सत्ताईस अट्ठाईस की बात है, फिर थर्टी फोर की बात है, फिर फोर्टी वन ईयर्स की बात है, इसमें परेशानी आपकी ज़िंदगी पर आ सकती है। संभल जाना, संभल जाना। फोर्टी वन के बाद तो बड़ी तरक्की है, फिर तकरीबन देखो फोर्टी टू फोर्टी थ्री में तरक्की है, और फिर तकरीबन आपके फिफ्टी थ्री में तरक्की है, फिफ्टी थ्री फिफ्टी फोर में तरक्की है, फिफ्टी फाइव में है, फिर तकरीबन सिक्सटी ईयर्स में है, फिर तकरीबन सिक्सटी एट में है, फिर यह सिक्सटी एट के बाद कुछ आपके यात्रा के बहुत ही अच्छे योग आपके हथेली पर, बहुत ही शानदार योग है, नो डाउट। तो ये था इनकी जीवन रेखा का पूर्णतः विश्लेषण। और यहाँ से भी एक तरक्की आपकी तकरीबन 71 ईयर्स के अराउंड क्या रहे, उसके बाद से ज़िंदगी मस्त स्मूथ है, कोई टेंशन नहीं है। तो पार्टिकुलरली इस एजेस में आपको तरक्की है, इस एजेस में आपको दिक्कत है, उसका आपको ख्याल रखना चाहिए, बहुत जरूरी है आपके लिए। तो ये था इनका क्वेश्चन, और किस एजेस में क्या अचीवमेंट मिलेगा वो तो आगे मैं दिखा दूंगा आपको। तो अभी इनके हथेली का मैं पूर्णतः विश्लेषण करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा। तो इनके क्वेश्चन जो थे पैसे कमाने को लेकर, तो पैसे कमाओगे लेकिन मेहनत करो, वो जितना आपने बोला है वो कमा लोगे, वो कोई टेंशन नहीं है, लेकिन मेहनत आपको करना पड़ेगा ज़्यादा उतने पैसे कमाने के लिए। अभी देखो इनकी इस पाम का एनालिसिस, तो स्क्वायरस पाम में व्यक्ति मध्यम एज का सफलता को पाते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं है, व्यक्ति के मध्यम एज का सफलता जरूर से होती है, एकदम कंफर्म, एकदम कंफर्म, ये तो कंफर्म है।
फिर देखिए इनकी आप देखो तो इनके सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ तो है, लेकिन गद्देदार अवस्था बहुत कम है, पचपन परसेंट राजयोग का फल आ रहा है। इसका मतलब होता है जिंदगी अच्छी बीतेगी लेकिन स्ट्रगल्स भी रहेगा, मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा आपको। राजयोग अगर कम अमाउंट में फल आपको दे रहा है तो मेहनती हथेली आपकी हो जाती है, उसमें आपको स्ट्रग आपको थोड़ा रोड छानना पड़ता है, थोड़ा सा स्ट्रगल लाइफ पर करना पड़ता है, समझ गए ना। चलिए, तो ये तो हो गई दो चीज़। तीसरी गुलाबी है तो मध्यम स्तरीय धन को अट्रैक्ट करेगी क्योंकि प्लैनेट्स है ना मेन। उसके बाद देखो तो स्ट्रांग आपकी थंब, तो इंसान बहुत शानदार व्यक्तित्व का, डिजायर्स तो बहुत लंबे लंबे आपके, उसके लिए प्रयास भी करना है अपनी लाइफ पर, जो भी रहोगे अपने दम पे रहोगे। इच्छा शक्ति तर्क शक्ति बहुत ज़बरदस्त है आपकी, डिजायर्स बहुत शानदार है, थंब वाकई बहुत शानदार है आपका, इंसान बहुत ही शानदार व्यक्तित्व के होते हैं, नो डाउट। आपकी देखो तो समझदारी के लोग बहुत अच्छी है, देखो आप बहुत समझदार हैं, हमारी बातों का आप सहजता से समझ पा रहे होंगे और मेरे समझ से आपको समझना भी चाहिए क्योंकि ये मैं आपके लिए ही बोल रहा हूँ पर्सनली। समझदारी बहुत अच्छी है। फिर देखो खड़ी लाइन से इंसान बहुत अच्छे होते हैं, ईमानदार है, और ईमानदारी का तो हमेशा ही हमेशा ही पूछ है, जो भी काम आप करोगे आपको उसमें सम्मान मिलेगा, ये कंफर्म है। और आपकी बृहस्पति फिंगर लंबी है तो इंसान का बृहस्पति गड़बड़ है, तो पारिवारिक लफड़े बहुत रहते हैं, बहुत सी बातें दिल में इनके चलती हैं और उसके रिगार्डिंग ये डिसीजन लेते हैं और जिसके रिगार्डिंग इनको परेशानी आती है। देखो डिसीजन जो है ना, हड़बड़ा के घबरा के गुस्सा करके मत लो, ये आपके लिए तकलीफ दे हो सकता है बहुत ज़्यादा अमाउंट में। बाकी आपके सन सैटर्न के अटैचमेंट तो कैलकुलेटिव आप रहेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। आपके सन फिंगर दोष मुक्त है तो इंसान बहुत हिम्मती होते हैं, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। बुध फिंगर बड़ी है तो आप कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी प्रबल हैं, आप अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख पाएंगे, समझा पाएंगे। आपकी इतनी क्षमता ज़रूर है कि आप जो भी सोचेंगे उसको इंप्लीमेंटेशन जरूर कर पाएंगे, ज़्यादा लापरवाही आप में नहीं दिख रही है हमें, तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है। फिंगर अच्छी क्रिएटिव पर्सन है आप, नो डाउट। फिर देखिए प्लैनेट्स, तो यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति की स्ट्रगल रहती है ज़िंदगी के 25 में 26 में तक तो कंफर्म कंफर्म। कुछ धोखे के योग थे तो दूर रहो। बृहस्पति जब गड़बड़ रहता है ना तो आपके सम्मान को क्षति पहुंचाने के लिए बहुत से लोग प्रयास करते हैं, शत्रु बहुत बनते हैं आपके, आपको परेशान करने के लिए लोग बहुत अग्रसर रहते हैं, तो उन लोगों से आप दूर रहिए, ये ज़रूरी है आपका, इसलिए मैंने मना किया था। बाकी परोपकार के अच्छे लाइन्स आपके हथेली पर हैं, इंसान परोपकारी होते हैं, और जैसे आपके बृहस्पति है ना, ये डैमेज है, ये गड़बड़ है, इस केस में इंसान को पारिवारिक समस्याएं रहती हैं, तो पारिवारिक समस्याएं तो ज़रूर होंगी, लेकिन एक ग्रह से आपको दिक्कतें नहीं है, इसका मैं उपाय आपको दे दूंगा। बाकी परिवार, यहाँ एक लाइन और भी है, तो मूर्खता वाला काम मत करो। ऐसे लोग प्रारंभिक समय में बहुत ऐसी गलतियां करते हैं जो इनको नहीं करनी चाहिए, तो वो मत करो, सबसे अच्छा संबंध बना के रखो। तो आप समझ ही पा रहे होंगे मैं क्या बोल पा रहा हूँ। बाकी परोपकार के लाइन से इंसान अच्छे हो, दिल से अच्छे, लेकिन पारिवारिक समस्याएं से परेशान हैं आप। फिर देखिए यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है, मेहनत का शतेली भी है, मेहनत तो करना ही पड़ेगा। और यहाँ से एक ब्रांचेस फेट लाइन का कुछ यहाँ से भी है, वो नॉमिनल ब्रांचेस चल रहे हैं आपके। स्ट्रॉन्ग फेट लाइन जिंदगी के लास्ट तक एक सूरी पे जारी है, तो घर से दूर का उन्नति हो सकता है नॉर्मल नॉमिनल अमाउंट में, मतलब ज़्यादा दूर नहीं जा पाओगे। हालांकि फेट लाइन आपके लास्ट तक है तो पैसे की जुगाड़ लगती रहेगी आपके पास, पैसे आते रहेंगे आपके पास, नो डाउट। कमाई के संदर्भ में पैसे आते रहते हैं। यहाँ से एक ट्रायंगल जरूर आपके हथेली पर मौजूद है, तो palmistry एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्ट को यह दर्शाता है।
लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत अच्छी है। अगर आप, अगर कोई समझदारी से बात करोगे तो बस इसी वजह से इंसान बहुत समझदार होते हैं, लेकिन बृहस्पति की वजह से पारिवारिक समस्याएं रहती हैं, थोड़ी मूर्खता इस मामले में ज़रूर हो जाती है, तो वो मत करिए, आपके लिए तकलीफदेह हो सकता है, हुआ ही है। और स्ट्रांग आपकी सूर्य रेखा स्ट्रांग, तो एक सोर्स ऑफ इनकम रहेगा और कोई क्रॉस नहीं है, क्रॉस जैसा साइन, क्रॉस जब भी रहेगा ऐसे रहेगा, ठीक है, इसको क्रॉस मत बोलो आप, इसको क्रॉस समझो भी मत, क्यों फालतू के वीडियोस देख के परेशान हो रहे, मत हो, ठीक है। तो ये एक सूर्य रेखा एक डिस्ट्रैक्शंस जरूर है, ये जब कट जाता है तो कुछ डिस्ट्रैक्शंस रहते हैं, लेकिन ये पॉजिटिविटी का काम कर रही है, ये एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग को बता रही है, तो ये अच्छी चीज़ें हैं, ये बुरी नहीं है। पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तरीय सात, यहाँ से एक ट्रायंगल है तो प्रॉपर्टी का सुख को ये दर्शा रही है। तो मूलतः ये क्रॉस नहीं मानूंगा मैं, क्रॉस जब भी कहीं पे होगा ना ऐसे होगा, क्लियर समझो ना, ऐसे होगा, उसके अलावा कुछ नहीं होगा। तो सूर्य पर अच्छी अवस्था एक सोर्स ऑफ इनकम बनी रहेगी। फिलहाल तो यहीं पर से ये सूर्य रेखा है, इसका मतलब होता है अभी बहुत बड़े पैमाने पर काम नहीं करोगे, लेकिन कुछ हल्की हल्की डेवलप जरूर कर रही है। अगर ये प्रॉपरली डेवलप करेगी तो बेनिफिट कराएगी, प्रॉपरली करेगी तो, फिलहाल तो प्रॉपरली नहीं है। फिलहाल देखो आपकी एक सोर्स ऑफ इनकम रहेगी, मध्यम स्तरीय कमाई आपकी जिंदगी पर होगी, 25 के बाद बढ़ेगी, धीरे धीरे जिंदगी पर बढ़ेगी, जैसा मैंने जीवन रेखा बताया। सन मरकरी ठीक ठाक है, सन में थोड़ा प्रॉब्लम है तो वैल्यू मान सम्मान में थोड़ी कमी आ सकती है, बट यहाँ से फिर ठीक है, देखा जाए तो शिफ्ट किया हुआ है तो बिजनेस से धन लाभ के योग है। कुछ बुद्धि रेखा आपके तली पर है, इस केस में व्यक्ति कह सकते हैं हम कि व्यक्ति तेज तर्राक होते हैं अपने काम को करने के लिए बहुत ही अच्छे तरीके से। बहुत अच्छा है तो बुद्धि वाइज बहुत प्रबल है, बस बुद्धि से ही काम लेते रहो, उसके अलावा कुछ मत सोचना। और आपके स्ट्रांग मंगल है, कुछ धोखे के योग हैं, वो तकरीबन आपके अट्ठाईस तार तक सक्रिय हैं, तो ध्यान दे देना, जो मैंने बताया वो मत करियो। और स्ट्रांग आपकी मंगल तो एनर्जेटिक बहुत है, काम कर सकते हैं आप, मेहनती हैं, जल्दी किसी प्रकार के स्वास्थ्य की परेशानी नहीं होगी, लेकिन पार्टिकुलरली इस तीन एज में आपको संभल के रहना है, अट्ठाईस आपकी चौंतीस आपकी इकतालीस में, इस तीन एज में आपको संभल के रहना है। बाकी मंगल अच्छी है, लॉजिकल है, डिजायर्स बहुत हैं, कुछ करने के जो ललक है ना वो बहुत शानदार है आपकी। और स्ट्रांग आपकी चंद्रमा पैसे के फ्लो बनी रहेगी, कुछ लाइन्स है तो यात्राएं रहेंगी, चंद्रमा बढ़िया हो तो फिर पैसे तो ये लोग कमा लेते हैं बहुत आराम से। और जीवन रेखा पर कुछ वी नुमा आकृति का फॉर्मेशन, तो यात्राएं रहेंगी बेसिकली। यहाँ पर से हल्का फिश, हालांकि क्लियर नहीं है ये दो तो लग रहा है हमें, तो आकस्मिक धन लाभ नॉर्मल अमाउंट में, ये एक इंडिकेशन है जो पॉजिटिविटी है जिसको मुझे दिखाना होता है, ठीक है। बाकी वी नुमा शेप आपकी बनी है तो यात्राएं हो सकती है, लाइफ की कुछ यात्राएं हो आपकी ज़िंदगी के साठवें वर्ष के बाद, कुछ चेंजेस आए आपकी ज़िंदगी पर, आप जहां हो वहां से दूर जाओ या फिर कुछ यात्राएं बड़े बड़े करो आप। और स्ट्रांग आपकी शुक्र है, शुक्र बढ़िया है, मध्यम स्तरीय, बहुत बढ़िया तो नहीं है, हालांकि लग्जरी सुख के लाइन्स है तो नॉमिनल अमाउंट में रहेगा, बस स्ट्रेस के बहुत लाइन्स थे बहुत ज़्यादा, तो नॉर्मल स्तरीय लग्जरी सुख मिलेगा आपको। शुक्र थोड़ा सा पीड़ित है इस केस में, यहाँ पर से क्या होता है ना कि थोड़ी सी ना कमी आ जाती है पर्सनैलिटी में कुछ ना कुछ।
तो इस केस में आ, कुछ उपाय नहीं किया जाता। हालांकि शुक्र आपका मध्यम स्तरीय भी तो है, मतलब जिंदगी कहीं ना कहीं आप अच्छे तरीके से बिता लोगे। मनी मैनेजमेंट की लाइन से तो ये एक पॉजिटिविटी की तरफ इशारा करा रही है, तो पॉजिटिविटी अच्छी है, लेकिन कुछ स्ट्रेस बहुत है आपके शुक्र पर। कुछ स्क्वायर है तो मध्यम स्तरीय लग्जरी का सुख मिलेगा, जैसा मैं आपको बता रहा हूँ। और मध्यम स्तरीय शुक्र है तो बस वही समझ लो कि कुछ ना कुछ आपके शारीरिक दृष्टिकोण से देखा जाए या फिर आपके शकल को देखा जाए, कुछ ना कुछ विकृति होती है इस केस में। या तो पर्सनैलिटी वाइज बहुत बहुत ज़्यादा लुभावने आप नहीं होते हो, या थोड़ी सी कमी आ जाती है पर्सनैलिटी में इस केस में। बाकी ठीक है, शुक्र आपका बढ़िया है, ज़िंदगी अच्छी रहेगी। मंगल आपका बहुत अच्छा है, मंगल रेखा आपके हथेली पर बहुत शानदार है, जीवन रेखा अच्छी, आयु दीर्घायु है, और कुछ लाइन्स है जो कि आपके टेंशन लेने के नेचर को इंडिकेट करते हैं। ऐसे व्यक्ति चिंता बहुत ज़्यादा करते हैं, चिंता मत करो आप। मंगल अच्छा पराक्रमी हो, बस उसी को लेके चलो। और जो मैंने जीवन रेखा आपको बताया वो तीन एज में पर्टिकुलरली आपको ध्यान देना, बाकी कोई टेंशन नहीं है। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग तेज है, दिमाग बहुत तेज है, पैसा तो कमा लोगे। और हार्ट लाइन पे थोड़ी इमोशनल प्रॉब्लम है तो थोड़ा सा भावुक कम रहो। और बाकी हार्ट लाइन पे विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं, लेकिन थोड़ा आगे बढ़ जाता है तो ये पारिवारिक टेंशन को दर्शाता है, रिलेशंस के टेंशन्स को दर्शाता है। आप बाकी शादी के लिए एक इनका प्रश्न था तो चंद्रमा शुक्र बढ़िया है, लेकिन धीरे शादी तो बहुत लेट आपकी दिख रही है हमें। हालांकि इस विषय पर ज़्यादा टिप्पणी करूंगा नहीं, हो सकता है ये शादी तीस वर्षों में हो, नहीं तीस वर्षों में हो, अट्ठाईस तीस में नहीं हुई ना, फिर लेट होगी आपकी, फिर आपकी लेट होगी छत्तीस के अराउंड। बाकी इतना टेंशन नहीं लो, वो मैं रेमेडीज दूंगा इसके लिए। उसके बाद देखो तो आपकी स्ट्रांग फेट लाइन जैसा मैंने बताया इस एज में आपके पैंतीसवें के बाद आपके अड़तीसवें तक प्रॉब्लम रहेगी भाग्य की, उसके बाद तो चीज़ें ठीक है। फिर यहाँ पर से थोड़ी प्रॉब्लम रह सकती है आपके ज़िंदगी पर आपके चौवनवें वर्ष के बाद से लेकर छप्पनवें वर्ष तक, उसके बाद तो ठीक है। हालांकि ये चीज़ तो मैं दोनों चीज़ बता रहा हूँ, ये मिल भी सकती है आने वाले समय में, लेकिन फिलहाल के जो कंडीशन है उस पर मैं विचार कर रहा हूँ बस। प्रॉपर्टी के योग आपके डेवलप्ड हैं, वो आपको मिल जाएंगे फल तकरीबन चौवालीसवें वर्ष के बाद। और एक बुद्ध रेखा सी बन रही है तो व्यापारिक दृष्टिकोण से ठीक है, लेकिन फिलहाल प्रॉपरली नहीं है, इसलिए ना तो मैं मनी ट्रायंगल बताऊंगा ना मैं ग्रेटर ट्रायंगल बताऊंगा, क्योंकि ये नहीं बन पाया, ये नहीं बन पाया। ये बनता तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट कराता आपको, फिलहाल ये बनने वाले स्टेज में बन सकता है, अभी आपकी आयु ही क्या है, तो ज़्यादा टेंशन मत लो आप। माइंड रेखा पर कुछ स्क्वायर्स जरूर मौजूद हैं और हार्ट लाइन पर भी ये थोड़ी नेगेटिविटी को दूर करें, फिर भी अपनी भावुकता को आप खत्म करो। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। एक चीज़ छूट गया, इनके मंगल पे एक ट्रायंगल मौजूद है, ये फिर इनके जहन में एक क्वेश्चन आ जाता, ये ट्रायंगल, हाँ ये आपको प्रॉपर्टी का ही सुख देगी, टेंशन मत लेना। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से हस्तरेखा दिखाकर सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।